नमस्कार दोस्तों, अश्टडी विला मैं आप सधी का स्वागत हैं, आज हम 2 सेप्टेम्बर 2017 का न्यूज डिसकसन विध कोस्टन एन्सर के साथ करेंगे, ठीक है, देखे, यहाँ पे आप लोग तो न्यूज पेपर पढ़ते ही होंगे दा हिंदू, क्योंकि दा हिंदू, य आप लोग 10 मिनट दीजिए, उससे ज्यादा मत दीजिए, क्योंकि मैं यहाँ दन हिंदू से important question लूँगा, उन्हें बनाऊंगा, और बस आपके सामने प्रस्तुत कर दूँगा, ठीक है, तो चलिए पहला question में आते हैं, तो पहला question है, इसमें 2 statement दिया हो, ठीक है, उसको 11, तो आपको बताना है, कि statement कौन से सही है, ठीक है, तो पहला option है, only A, second option is only B, third option is both A and B, and fourth option is neither A and nor B, तो देखिए, इसका answer है, fourth, neither A nor B, because brick first meeting was in 2009, it is correct, but it is in यह का तेरिंग बर्ग, ठीक है, it is also in Russia, and Moscow is also in Russia, ठीक है, तो इसको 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 meeting हुआ है, रसिया में हुआ है, लेकिन जगा अलग है, ठीक है, तो second option क्या है, South Africa, joined the bricks in 2011, तो देखिए, ऐसे तो वो 2010 में join किया था, ठीक है, लेकिन वो meeting को attend किया था, 2011 में, ठीक है, तो join हुआ था 2010 में, तो confuse मत किज़ेगा, ठीक है, joining में और meeting attend करने में, ठीक है, तो इसका answer है, fourth, ठीक है, आई ये थोड़ा सी, इसके बारे में कुछ जान जाते हैं, तो देखिए, ब्रिक का first meeting हुआ था कहाँ पर, ये का तेरिंग बर्ग, रसिया 2009 में, ठीक है, दूसरा statement देखे पढ़िए, इन 2010, South Africa joined the brick, and 2011, South Africa joined as a full member, ठीक है, तो इन बातों का ध्यान रखेगा, जॉइन और full member, ये दो अलग अलग बाते हैं, ठीक है, अभी 2000, अभी हमारे मोधी जी, चाइना के विजिट में जा रहे हैं, वहाँ से फिर वो मैन मार जाएंगे, ठीक है, तो वहाँ पर देखे, 2017 को जो 9th meeting है, ब्रिक्स का, जो कि कहाँ पर होने वाला है, जी मैन, है, उनको याद रखें, ठीक है, चलिए next question पर आते हैं, next question क्या है, where is the second Indian Ocean Conference took place, तो देखे, इस तरह के question जो है ना, SBI Bank P.O. में हमेसा पूछे जाते हैं, तो ये सारी बातों को आप ध्यान रखे हैं, तो इसका सही answer है Colombo, ठीक है, चलिए इसके बारे में थोड़ा सा मैं औ और बता दू, इसका पहला मीटिंग सिंगपूर में हुआ था, ठीक है, और ये एक, ये एक दिल्ली-based think tank है, जो कि which looks for peace, prosperity, progress in the Indian Ocean, इसका पहला मीटिंग सिंगपूर 2016 में हुआ था, और free navigation हो Indian Ocean में, ठीक है, और इसके इस बार जो 2017 में हुआ है, वो Colombo में हुआ, जो कि मैं question में पूछा, इस बार, 35 country participating in its, ठीक है, उसके, तो देखिए, क्या होता है कि South China Sea का case आप जानते ही है, वहाँ पर free navigation China कितने नोटंगी करते हैं, वो आपको पता है, US हमेशा उस चीज को oppose क्या, लेकिन Indian Ocean में, इंडिया ऐसा नहीं करता है, इसलिए तो, जो भी इसके, साथ इनका बहुत ही friendly relation है, ठीक है, होता है कभी कभी जैसे नेपाल के साथ बोला जा रहा है कि अच्छा relation नहीं है, लेकिन होता है कभी कभी वो ठीक हो जाता है, ठीक है, इन सब बातों का ध्यान रखेगा, चलिए next question में आते है, next question है, name the committee set up for the banking reforms, ये question मैं इसलिए पूछ क्योंकि अभी आपने बिजनेस, जद्दा हिंदु का बिजनेस वाला पेज पढ़िया है, तो वहाँ पे दिया हुआ है कि बैंक को merger कराया जाए, ताकि बेटर रिजल्ट आ सके, ठीक है, ये कौन सा ऐसा committee था, जो इस तरह के recommendation दिया था, जो कि banking reform से related है, तो पहला option है, नर् two committee, third option is रंगराजन committee, and fourth option is ककोड कर committee, तो देखे, नर्सिम्मन one committee जो था, वो financial system से related था, ठीक है, नर्सिम्मन two committee जो था, वो bank sector reform से related था, तो इसका सई जवाब है B, ठीक है, आई ये थोड़ा सा और इसके बारे में बता देता हूं, देखे, क्या है, ये 1998 में आपना report समिट क इस टाइम के finance minister थे ये सवन सिना, ठीक है, और RBI governor थे भीमल जाएं, तो उनका recommendation क्या था इस, जो नर्सिम्मन two committee का, कि entry of foreign bank, ठीक है, विदेशिक बैंक आएंडिया में non-performing asset, जो कि अभी जान रहने कित्त बड़ा हो गया non-performing asset हमारे country में, जो कि एक सरदर्ध है हमारे banking sector के लिए, और दूसरा stronger banking system, ताकि merger हो छोटा-छोटा bank, जो है merger करके बड़ा bank बनाया जाए, ताकि कभी भी कोई situation हो international trade को अराम से deal कर सके, ठीक है, चलिए next question पर आते है, next question है, European free trade agreement consists of how many members, means member countries, ठीक है, यहाँ पर member countries होगा, ठीक है, इसका सही जवाब है four, ये question पूछने का region है क्योंकि अभी, अभी Switzerland के जो president है, Doris Luther, वो इंडिया के visit में है, ठीक है, तो अभी इस पर बात चल रहा है, ठीक है, कि free trade agreement हो, तो ये, ये एक, जैसे वहाँ पर European Union के country है, ये तो Switzerland, ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि कुछ countries जो है, वो जैसे कि Switzerland, Iceland, Norway, and Lichtenstein, तो ये चारों मि Brazil के एक EFTA बनाए है, European free trade agreement, जो जैसे कि India एक साथ, वो sign करेंगे, तो उनका अलग चलेगा, और ये एक alternative block है, European countries से, that were unable, जो की नहीं जोइन करना चाहते है, EU, जैसे कि अभी Brexit हुआ, ठीक है, तो देखे, European economic community को नहीं जोइन करना चाहते है, और ये बना कब था, 1960 में, इसका है, headquarter है, Geneva में, ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखियागा, कि कौन कौन सा country है, EFTA में, क्योंकि पूछा जा सकता है, इस तरह है question, चलिए next question पर आते है, next question है, name the committee set up to oversee Olympics preparation from 2020 to 2028, देखे, अभी the Hindu के the sports वाले page में जाईएगा, तो वहाँ पर दीखे एक task force बनाया गया था, तो उसमें committee बनाने जा रही है, हमारे sports ministry, उसका सही answer है, empowering steering committee, ठीक है, तो इसके जो member होंगे, वो कौन होंगे, ऐसे नहीं कि वो कोई, ये 13 member होगा, ठीक है, जिसके जो कि member जो होंगे, वो होंगे, एक तो sports ministry से होंगे, फिर national sports federation से होंगे, फिर Indian Olympic Association से होंगे, फिर former athletes होंगे and sports scientist होंगे, ठीक है, ये बहुत ही अच्छा चीज है, कि जो इस field से related है, उनी को इसमें सामिल किया जा रही, बहुत अच्छा step है, government के द्वारा, चलिए next question पर आते है, देखे है, अभी PV सिंदू और साहिनन एवाल ने, silver और bronze medal जीता, उसी पर ये question है, where was the world badminton championship, देखे 2017 का है, took place, तो इसका सही answer है, Glasgow, ठीक है, इसको याद रखे हैगा, बैंक तीयों में पूछा जा सकता है, ठीक है, चलिए और कोई exam में ऐसा नहीं पूछेंगे, चलिए next question पर आते है, next question क्या कह रहा है, name the article of Indian constitution, which provides respect for international law and treaty obligation, देखे, ये question पूछने का reason इसलिए है, कि अभी रोहिंगया, इससु चल रहा, अपर सांथ भूसन ने PIL दायर किया है, कि रोहिंगया, मुस्लिम जो है, उनको deport ना किया जाए, लेकिन हमारी union home ministry ने कहा है कि नहीं, जो भी illegal immigrant होके आए, उनको deport कर दिया जाएगा, मैन मान में तो इसलिए Supreme Court में एक PIL दायर किया है, जिसका फैसला आने हो सेगे, तो आज या कल तक आ जाएगा, ठीक है, तो इसका सही जवाब है, Article 51C, ठीक है, अब आईए आपको बताता हूँ कुछ इसके बारे में, Article 51C के बारे में, ठीक है, तो देखे, Article 51C कहता क्या है, ठीक है, औ और यह Article 51 के अंदर आता है, जिसमें कहा जाता है, Promotion of International Peace and Security, ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखिया है, क्योंकि यह अभी News में है, ठीक है, चलिए Next Question पर आता हूँ, Next Question है, According to the Disturbed Area Special Act 1976, यह आपसा से Related है, Once Declared, Disturbed, the area has to maintain a status quo for a minimum period, यह question बहुत अच्छा है, ठीक है, इसको याद रखे हैं, कितने period के लिए रखा जाता है, तो फर्स्ट आपसान इस, 3 months, B is 4 months, C is 5 months and D is 6 months, इसका सही जवाब है, 3 months, ठीक है, चलिए इसके बारे में कुछ ब आपसा, 1958 में आया था, एक ordinance को द्वारा, ठीक है, बाद में इसको law बनाया गया, फिर यह Assam and Manipur was the first state where आपसा enacted, ठीक है, पहला बार लागू महीं किया गया था, पिर आर्टिकल 355 of the Constitution of India, प्रोभाइड करता है, Central Government के यह power, कि every state should be protected from internal disturbance, तो आर्टिकल, which आर्टिकल gives this power, इस आर्टिकल 355, ठीक है, तो इस बात को ध्यान में रखियागा, इस सब छोटी-छोटी चीजे छूट जाती है, ठीक है, और मैं इनी सब छोटी-छोटी चीजों पर ध्यान देता हूं, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, के लिए गुडबाय, और हमारा पेज लाइक करना न भूलें और प्लीज सब्सक्राइब अस, थैंक यू